यूराज सिंग फिर से दिखाएंगे बल्ले से कमाल आईपील 2022 में बनेंगे इस टीम के कप्तान दोस्तो क्रिकेट जगत में हमें बहुत से ऐसे खिलाड़ी देखने को मिले हैं जो अपने परदर्सन के दम पर भारती टिम में काफी मुकाम हासिल करने में कामयाब हुए हैं और अपने परदर्सन से ना सिर्फ भारत बलकी पर दुनिया में अपना नाम कमाया है और यही वज़ा है कि आज के समय में भी लोग इनके खेल के दिवाने हैं जब यह खिलाडी क्रिकेट से बाहर होते हैं या सन्यास लेने की गुसरा करते हैं तो इन्हें चाहने वाले लोग काफी ज़्यादा उदास हो जाते हैं और इस खिलाडी में से एक युराज सिंग भी हैं दोस्तो ये दिगदच खिलाडी भारतिय टीम का सबसे दमजार खिलाडी माना जाता था हाला कि अब इवराज सिंग क्रिकेट जगत को अलविदा का दिया है लेकिन अभी कुछ दिनों पहले खबर सामने आई है कि बल्ले के साथ मैदार में एक बार फिर से खेलते हुए दिख सकते हैं और इतना ही नहीं बलकी खबरे या भी हैं कि यूवी आईपिल टीम में न सिर्फ एक खिलाडी बलकी कप्तान के रूप में खेलते हुए नजर आएंगे आए जानते हैं कि यूवी आईपिल में किस टीम के साथ हमें खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं दोस्तो क्रिकेट जगत में यूवी के नाम को सिर्फ नाम नहीं बलकि एक ब्रांड के तोर पर देखा जाता है अगर इवरात सिंग के बारे में जादा कुछ बताये तो इनहों ने साल 2007 में वर्ल्ड कप में इंगलेंड जैसी मजबूर टीम के किलाप छे गेंदों में छे चक जनिया के महान खिलाडी यूवी के पास आज भी किसी चीज की कमी नहीं है इसलिए फिलहाल यूवी अपने जिंदगी को बेहतरिन तरीके से जीने का सौक रखते हैं यूवी ने अभी कुछ सी समय पहले एक बयान में कहा था कि वह बहुत जल्दी ही क्रिकेट जगत में होद सारे बदला हुए हैं जिसके चलते यह आई पिल सबसे बहतरिन आई पिल होने वाला है इस आई पिल में दो नई टीमें जुड़ी हैं जिसमें एक का नाम अहमदाबाद होगा और दूसरी का नाम लखनव होगा इवराद सिंग जिस टीम से खेलते हुए नजर आएंग के उस टीम का नाम अहमदाबाद है आईए आपको इस टीम में इवराद सिंग के किरेदार के बारे में बताते हैं दोस्तों आप जानते हैं कि यूवी का क्रिकेट में बहुत बड़ा नाम है और हाल में ही एक बार फिर क्रिकेट में अपनी वापसी करने की खुश खबरी फ और अब इसी के साथ युवी के फैंस युवी को आई पियल में बल्ले के साथ मैदान में एक बार फिर धमाल मचाते हूए दिखाए दे सकते हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है इवराद सिंग आई पिल में वापसी करेंगे या फिर नहीं करेंगे आप कमेंट करकर जरूर बताइए बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्रा